ओम नमः शिवाय। मैं हूँ ASTROLOGER के एम सिन्हा और मैं अपने इस यूट्यूब CHANNEL पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। भारत में लॉकडाउन स्टार्ट हुआ था और अब एक अच्छा टाइम आ रहा है जिस समय लॉकडाउन ख़त्म होगा और अब चीज़ें धीरे धीरे अनलॉक होना प्रारंभ करेगी। तो आइए हम समझते हैं कि कब वो समय आने वाला है, एस्ट्रोलॉजिकली ये क्या चीज़ बताया जा रहा है, चार्ट्स में क्या चीज़ रिफ्लेक्ट हो रहे हैं, आइए हम समझते हैं। अब एक अच्छा टाइम स्टार्ट होगा और यकीन मानिए ये टाइम अच्छा रहेगा। रेड अलर्ट का जो टाइम है वो ख़त्म हो रहा है। 3 जून तक रेड अलर्ट बताया था, पहले 26 मई, उसको एक्सटेंड करके 3 जून तक बताया था। जो लोग अ, हमारे पुराने यूज़र हैं उनको पता होगा, रेड अलर्ट की भविष्यवाणी मैंने सितंबर में कर दी थी 2020 में, और वहाँ पर बताया गया था कि लॉकडाउन या 10 फरवरी से लेके 26 मई तक कुछ ना कुछ ऐसी घटनाएँ घटित होंगी और रेड अलर्ट मतलब लाशों के ढेर का बिछ जाना उस वीडियो में बताया गया था। और देखिए कितने लोग मर रहे हैं, चाहे वो चक्रवाती तूफान के रूप में आया हो, चाहे वो कोरोना महामारी के रूप में आया हो, लेकिन ये रेड अलर्ट नहीं था तो क्या था? ये रेड अलर्ट था और ये रेड अलर्ट खत्म होने वाला है। और ये रेड अलर्ट खत्म होकर अब किस किस प्रदेश में अनलॉक शुरू होने वाला है, इस भविष्यवाणी को नोट करते रहिए और कमेंट बॉक्स में ज़रूर आप यहाँ पर मेंशन कीजिएगा कि आपको क्या लगता है कि लॉकडाउन कब खत्म होगा। इररिस्पेक्टिव ऑफ पुराने भविष्यवाणियों को भूल जाइए, कुछ पॉलिटिकल PREDICTION गलत होती है, होने दीजिए, हम रिसर्च वर्क करेंगे और ढ-, घबराने वाले भी नहीं हैं। ना ही कमेंट बॉक्स ऑफ करूंगा, ना ही कमेंट डिलीट करूंगा, सच का सामना करूंगा। अब हम बात करते हैं, देखिए कोविड एंड, और आपके प्रश्नों का उत्तर भी दूंगा। आप कमेंट सेक्शन में यहाँ पे लाइव चैट में भी जब आप क्वेश्चन पूछिएगा उसका भी मैं उत्तर, अ, दूंगा, लेकिन फिलहाल पॉइंट टू पॉइंट हम बात करते हैं। अनलॉकडाउन सबसे पहले जो होगा वो दिल्ली में, उत्तर प्रदेश में, मुंबई में, धीरे धीरे कई राज्यों में, क्योंकि जो लॉकडाउन लगा था वो एक साथ नहीं लगा था लॉकडाउन, धीरे धीरे पहले जहाँ तक मुझे याद है महाराष्ट्र में नागपुर से स्टार्ट हुआ था, उसके बाद धीरे धीरे लॉकडाउन हर जगह लगना स्टार्ट हुआ, पूरा लॉक कर दिया गया। अब वो टाइम आ गया जब अनलॉक, अनलॉक और अनलॉक की बात होगी और आपको ये सुनने में आएगा। ये डेट जो होगा सत्रह जून, तीन जून से सत्रह जून का वो टाइम होगा, क्योंकि तीन जून तक रेड अलर्ट जो है वो रहेगा। तीन जून से सत्रह जून तक का जो टाइम रहेगा, जिसमें वहाँ पर जहाँ जिस भी जगह पर मैक्सिमम जगह पर आप ये सुनना स्टार्ट कर देंगे कि लॉकडाउन जो है अब ख़त्म हो गया है, अनलॉक कर दिया गया है और धीरे-धीरे चीज़ें खुल रही हैं, जो हमारे लिए एक अच्छा समाचार है। दूसरा, क्योंकि लॉकडाउन में हम लोग भी काफ़ी परेशान थे और अनलॉक जब होगा तभी आप भी ट्रैवल कर सकते हैं, तभी देश तरक्की कर सकता है, ये सारी चीज़ें होंगी। जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में भी आप देखिए तीस हज़ार, सैंतीस हज़ार तक, चालीस हज़ार तक केस आए थे और कल जो है चार हज़ार के आसपास केस आए थे। दूसरा, दिल्ली में भी लगातार वो जो राजनीति चल रही थी, एक तो हमारे भारतवर्ष में इतनी गंदी, गंदे स्तर पे राजनीति चल रही है। मैं किसी एक पार्टी का नाम नहीं लिख रहा हूँ, आप लोगों को पता है कौन सी पार्टियाँ इतनी गंदी राजनीतियाँ कर रही हैं, जिसके कारण से आम जनता पिस रही है। उन्हें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन फ़र्क तो हम लोग को पड़ता है, ये सच्चाई है। और यहाँ पर अनलॉक जब होगा तभी हम काम के लिए निकल पाएंगे, जब हम काम के लिए निकलेंगे तभी हम आगे बढ़ सकते हैं। तो अनलॉक होने वाला है और ये अनलॉक की सूचना बस तीन जून से सत्रह जून के बीच में ज़रूर आती जाएगी। ये PREDICTION था, जो मेन टॉपिक था, ये मैंने आपको बता दिया है। अब दूसरी बात कहा जाए कि कुछ लोगों का क्वेश्चन मैं यहाँ पर ले लेता हूँ। सबसे पहले लोगों ने पूछा हुआ है कमेंट बॉक्स में कि महाराष्ट्र की सरकार कब गिरेगी। तो देखिए, महाराष्ट्र की सरकार पर PREDICTION ये एक प्रकार से मेरा बैड लक है, आप वो छोड़ दीजिए, मेरा बैड लक है। जब भी मैं महाराष्ट्र की सरकार कहता हूँ गिर जाएगी, उस समय लॉकडाउन आ जाता है, उस समय कोविड का कहर आ जाता है। क्योंकि जब हुआ क्या है, आप समझिएगा इस चीज़ को, नकारात्मक कमेंट लिखिए, कोई दिक्कत नहीं पड़ता है मुझे, क्योंकि मैं निगेटिविटी से भी सीखता हूँ, पॉजिटिविटी से तो आत्मविश्वास बढ़ता है, निगेटिविटी से भी मुझे समझ में आता है। कुर्मी जी पूछ रहे हैं कि आपकी भविष्यवाणी झूठी क्यों हो रही है। अभी आंसर दूंगा, आप लगातार बने रहिए, मैं ज़रूर दूंगा क्यों गलत हो रही थी भविष्यवाणी। यहाँ पर जो महाराष्ट्र सरकार को लेकर मैंने जो PREDICTION किया था, केवल जब सरकार गठित हुई थी उस समय की शपथ समारोह की कुंडली और साथ में उद्धव ठाकरे जी की जो कुंडली थी, इन दोनों को मिलाकर मैंने किया था। गोचर पर ध्यान नहीं दिया था कि उस समय गोचर क्या चलेगा। और सच पूछिए कि इतना टाइम भी पूरा नहीं रह पाता हम लोगों के पास कि गोचर का पूरे तरीके से कि अगले एक साल दो साल, हालांकि ये गलत है, हम एज ए ASTROLOGER अगर हम नहीं बताएंगे कि आगे क्या होने वाला है तो कौन बताएगा, लेकिन ऑनेस्ट PREDICTION, ऑनेस्ट बात करना चाहूँगा आप लोगों के साथ कि कुछ ही दिनों में ये सारी जो कमियां थी वो दूर हो जाएगी, क्योंकि मेरा रिसर्च वर्क काफ़ी दिनों से चल रहा था और रिसर्च वर्क, रिसर्च वर्क चलने के कारण थोड़ा सा यहाँ पर कैलकुलेशन जब भी मैंने किया है तब भी आप खुद बताइए कि मैंने पहले 30 जून 2020 में बोला था महाराष्ट्र सरकार जाने की, वो नहीं गिरी। उस समय कोविड आ गया और आपको पता है जब कोविड आता है तो कोई नहीं चाहता है किसी की सरकार गिर जाए, क्योंकि कोई नई सरकार वहाँ पर चीज़ों को संभालने के लिए अगर आएगी तो उसका बुरा प्रभाव पड़ेगा। राजनीति है ये, इसलिए यहाँ पर निश्चित रूप से देखा जाए टेक्निकली रूप से और एस्ट्रोलॉजिकली रूप से ये भविष्यवाणी गलत हुई। इस बार भी मैंने जो डेट बताया था एग्जैक्टली उसी डेट के आसपास जो है थोड़ा सा यहाँ पर ऐसा रहा। अब दूसरी बात है, कुंदन चौधरी, आपके नकारात्मक भी कमेंट भी देख लेता हूँ। कुंदन चौकर, चौधरी जी हैं, सबको बेवकूफ़ बनाना बंद कर दीजिए, it's a request for me. Kundan ji, आपको नहीं देखना है मेरी भविष्यवाणी, मत देखिए। आपको अगर ऐसे एस्ट्रोलॉजर्स की देखना है जो डर के मारे अपने कमेंट सेक्शन बंद कर दिए हैं, आपको ऐसे एस्ट्रोलॉजर्स को देखना है जो आपके कमेंट बॉक्स को डिलीट कर देते हैं, आप उनकी PREDICTION देखा कीजिए। मैं ऑनेस्ट हूँ और ये सीना ठोक के बोलता हूँ, मैं ऑनेस्ट हूँ और मेरी PREDICTION गलत भी होती है उसमें भी मैं रिसर्च करता रहता हूँ। और आज इसको सेव कर लीजिए, इस कमेंट बॉक्स को जो आपने लिखा है, मैं किसी को धोखा नहीं देता हूँ। नंबर वन, मैं PREDICTION करता हूँ, PREDICTION में अगर गलतियाँ होती हैं तो उस PREDICTION को मैं एनालाइज करके सीखने की कोशिश करता हूँ, नंबर वन। इसलिए मैं किसी को बेवकूफ़ नहीं बना रहा हूँ। जो लोग बेवकूफ़ बना रहे हैं उन्होंने अपने कमेंट्स सेक्शंस को बंद करके रखा हुआ है, कोई कमेंट भी नहीं कर सकता है। गुस्सा केवल आप वहीं पर उतारिएगा जिन्होंने कमेंट सेक्शन ओपन करके रखा हुआ है, ठीक है। दूसरी चीज़ है, अगर ऑनेस्ट है तो एक PREDICTION गलत ही होती है। देखिए ऐसी बात नहीं है कुंदन जी, आप बात को समझिएगा, नकारात्मक रख लीजिएगा कि ASTROLOGER के एम सिन्हा की PREDICTION गलत है तो आप हमेशा गलत ही सोचिएगा। मैं बता रहा हूँ, PREDICTION बहुत सारी सही भी हुई है, ऐसा नहीं है कि PREDICTION गलत हुई है। कुछ मेजर PREDICTION ऐसी थी जो मेरी ही क्या लगभग सबकी गलत हुई है। सुशांत सिंह राजपूत जी को न्याय नहीं मिल पाया, सभी ने बोला था न्याय मिलेगा। मेरी भी PREDICTION उसी के जगह पर थी, न्याय नहीं मिला। सभी लोगों ने कमेंट सेक्शन ऑफ कर दिया, मैंने कमेंट सेक्शन ऑन रखा है। गालियां तो आप मुझे ही देंगे ना, दूसरे को कहाँ आप देंगे। चलिए कोई दिक्कत नहीं है। बहुत सारी PREDICTION सही भी हुई है। इवन शेयर मार्केट पे, गोल्ड रेट पे, सिल्वर रेट पे, अर्थक्वेक पर ये सारी PREDICTION सही भी हुई है। कुछ PREDICTION को दिल से एक्सेप्ट भी किया है मैंने, कुछ PREDICTION को मैंने दिल से भी एक्सेप्ट किया है कि गलत हुई है तो हुई है, और जो सही हुई है ऐसा नहीं है कि चीज़ें कोई ASTROLOGER हंड्रेड परसेंट सही हो सकता है, अगर गलत है तो उससे भी हम सही कर लेंगे। सौम्यदीप चौधरी जी का सवाल है कि बंगाल की सरकार पाँच साल चलेगी, क्या कभी गवर्नमेंट को दिक्कत आएगी? देखिए, जो PREDICTION मैंने किया था बंगाल के लिए, उसमें मैं रिसर्च में यही पाया कि ममता बनर्जी जी को खुद अपना बर्थ डिटेल नहीं पता है, और जो मैंने PREDICTION किया था उसके हिसाब से ममता बनर्जी का चार्ट मैंने, अगर आप लोगों को याद होगा, मैंने बोला था कि अगर वो नंदीग्राम से हार जाएंगी तो 40-50 के अंदर ये सिमट जाएगी। मैंने क्यों बोला था वो नंदीग्राम से अगर हारती तो चार्ट में मुझे वहाँ पे जीतता हुआ दिखाई दे रही थी, लेकिन उनका जो एक्चुअल में देखा गया वो जीत और हार तो अंत में होता है, कुछ वोटों से 1500-1800 वोट का जो अंतर रहा उसका गलत रहा, मतलब कुल मिलाकर जो चार्ट मिला था वो गलत चार्ट था, और उसको मैं रिसर्च कर रहा हूँ। और आगे से अपने सब्सक्राइबर को भी यही बोलना चाहता हूँ कि जब तक मुझे सही चार्ट नहीं मिलेगा मैं आगे से किसी प्रकार का पॉलिटिकल PREDICTION नहीं करूँगा। ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ। इससे आप लोगों का भी मनोबल कम हो जाता है। इससे अच्छा है कि हम इसको रोक दें और PREDICTION में जो गलतियां उस पर रिसर्च करें, थोड़े दिन के बाद आकर उसको करें, वो अच्छा रहेगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। सेकेंड वेव कब ख़त्म होगा, ये अगला क्वेश्चन है पारस गोयल जी का। तो पारस गोयल जी देखिए, सेकेंड वेव जो है वो ख़त्म ख़त्म जैसे फर्स्ट वेव ख़त्म मैंने बोला था कि सितंबर अक्टूबर के आसपास ख़त्म हो जाएगा फर्स्ट वेव के लिए। पहली PREDICTION दिया था गलत गई थी, दूसरी PREDICTION दिया था वो भी गलत गई थी, तीसरी PREDICTION पर मैंने बहुत मेहनत करके और उसका थंबलाइन भी लिखा था हंड्रेड परसेंट इस दिन कोविड ख़त्म हो जाएगा, वो फर्स्ट वेव के लिए कहा गया था और लगभग ऐसा ही हुआ था, फर्स्ट वेव ख़त्म भी हो गया था। इवन मैं भी ट्रैवलिंग करना स्टार्ट कर दिया था, प्रत्येक शहर में मैं ऑलरेडी गया था और जब वापस आया तो पता चला कि तीन चार मंथ के बाद फिर कोविड स्टार्ट ही हो गया। तो ये ख़त्म तो नहीं होगा, सेकंड वेव के बाद थर्ड वेव भी आएगा। ऑलरेडी बता चुका हूँ, फिर भी बता देता हूँ, जनवरी से लेके दिसंबर से लेकर फरवरी 2022 के बीच में थर्ड वेव आएगा, जो कि कम प्रभावशाली रहेगा। जो लोग आपको डरा रहे हैं कि बहुत ज़्यादा प्रभावशाली रहेगा, ऐसा हो जाएगा वैसा होगा, सभी झूठे साबित होने वाले हैं, ये भी नोट कर लीजिएगा, ये मेरा चैलेंज है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन है जो एस्ट्रोलॉजिकली आप लोग पूछना चाहते हैं, असम का क्या होगा? तो असम में तो चीज़ें ठीक चल रही हैं, कुछ ख़राब तो ऐसा मुझे नहीं दिख रहा है। अ, सर पूरे देश में राजनीति उठापटक भी होगा? देखिए राजनीति इतनी गंदे स्तर पे आ गई है भारत में, बहुत ही गंदे स्तर पे आ गई है, और यही एक रीज़न है जिसके कारण जो है हमारा देश बर्बाद हो रहा है। और एज अ देशभक्त मुझे इस बात का बहुत दिल से बहुत ज़्यादा ठेस लगता है कि ऐसे गंदे राजनेता हो गए हैं जो केवल अपने मतलब के लिए काम करना चाहते हैं, देश के लिए कोई काम नहीं करना चाहता है। और केवल ये अ, कुंदन चौधरी जी फिर बोल रहे हैं अपना यूट्यूब PREDICTION देना बंद कर दो, एक भी PREDICTION सही नहीं। भैया क्यों बंद करूं, आपको नहीं देखना, आप अनसब्सक्राइब कर लीजिए। जिस दिन आपको यकीन आएगा कि ASTROLOGER के एम सिन्हा की भविष्यवाणियों में दम रहता है, उस दिन आप देखना स्टार्ट कर दीजिएगा। और ये दिन बहुत जल्दी आएगा। कुछ दशाएं मेरी भी ख़राब चल रही थी, इसलिए भी ऐसा हुआ है, दशा मेरी ठीक हो गई है और इसलिए चीज़ें सही डायरेक्शन में भी जा रही हैं। बहुत सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं और एक इतना ज्ञान का सागर ये है, इसमें लगातार पढ़ाई करते रहना चाहिए। और ऑनेस्टली मैं लगातार रिसर्च एंड डेवलपमेंट करता रह रहा हूँ। उसके बाद है अनलॉक कब तक होगा, ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ। दिल्ली कब अनलॉक होगी? दिल्ली सबसे पहले अनलॉक में आ जाएगी और ये तीन जून के आसपास ही होगा, तीन से सत्रह जून के बीच में ही होगा। स्वाना स्वानंद जोशी जी पूछते हैं कि सर कहना sun sign, moon sign and ascendant sign भी same for one person, I found all my three as Aquarius, is it possible? क्यों नहीं हो सकता है? आपका चंद्रमा मान लीजिए कर्क में है और आपका लगन भी कर्क में है और आपका सूर्य भी कर्क में है, हो सकता है, it's a very general thing, तो ऐसा कोई बहुत निगेटिव वाली चीज़ें नहीं है, ऐसा हो सकता है। इसके अलावा और आप लोगों का क्वेश्चन है वेस्ट बंगाल में कब तक अनलॉक होगा? वेस्ट बंगाल में लंबा अभी चलने वाला है, आप मान के चलिए कि जुलाई से पहले पहले वहाँ पे अनलॉक नहीं होने वाला है। महाराष्ट्र सरकार पर अपडेट अभी नहीं दूंगा, अभी बिल्कुल नहीं दूंगा, क्योंकि जब भी मैं PREDICTION दिया हूँ तब उस समय कुछ ना कुछ ऐसी घटनाएं घटित हो गई हैं। मुझे और रिसर्च करने का टाइम दीजिए और उस पर रिसर्च करके ही मैं बताऊंगा क्या होगा। राजस्थान, देखिए देश में प्रत्येक राज्य के लोग पूछेंगे भाई उनके यहाँ क्या होगा नहीं होगा, तो मैं रफली बता दूं कि सारे जगह का अनलॉकडाउन जो है सत्रह जुलाई के आसपास हो जाएगा, जिसमें आप कुछ काम करने के लिए निकलना स्टार्ट कर देंगे। इसलिए सभी दे सभी राज्यों के लिए आप इस चीज़ को नोट कर लीजिए। तो अभी मैं इतना ही बताऊंगा और जाते-जाते एक अपडेट यहाँ पर दे देता हूँ। जिनको एस्ट्रोलॉजी सीखनी है उन्हें वो हमारे एस्ट्रोलॉजी क्लासेस से जुड़ जाइए। बाईस, तेईस और चौबीस मई को आप एस्ट्रोलॉजी की क्लासेस यहाँ पर कर सकते हैं जूम के माध्यम से, और उसके लिए आप हमारे नंबर, जो हमारा सेंट्रलाइज नंबर है nine eight one eight three one eight three, इस पर कॉल कीजिए और या तो व्हाट्सएप कर दीजिए, जिससे कि आपका यहाँ पर चीज़ें अपडेट कर दी जाएंगी और मैं आपको सिखाऊंगा असली एस्ट्रोलॉजी कैसे की जाती है। और आपको जो लोग ने पहले भी किया उनको पता होगा कि किस तरीके से एस्ट्रोलॉजी मैं पढ़ाता हूँ। अभी के लिए सभी का भला हो और ये जो प्राकृतिक आपदाएं हैं कुछ दिन अभी और जारी रहेंगी। तीन जून एक बार निकल जाएगा, उसके बाद चीज़ें धीरे धीरे कम होंगी, ऐसा मैं भगवान से प्रार्थना कर रहा हूँ और ऐसा मैं देख भी रहा हूँ। अभी के लिए इतना ही। मैं हूँ ASTROLOGER के एम सिन्हा। ओम नमः शिवाय।